Hi friends, welcome to my channel Tally online class. आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी tally dot E R P nine को आपने कैसे अपडेट करना है। 6.6.3 रिलीज जो Tally Prime से पहले था, आपने उसको कैसे अपडेट करना है Tally Prime में। इससे पहले जो मैंने वीडियो अपलोड की थी वो मैंने वीडियो अपलोड की थी जिसमें आपने tally dot E R P nine को भी एज इट इज़ रखना है एंड Tally Prime को आपने डाउनलोड करके इंस्टॉल कैसे करना है वो मैंने आपको उसमें बताया है, जिसके थ्रू आप पैरेलली दोनों चीज़ें यूज़ कर पाओगे, Tally Prime भी और tally dot E R P nine भी। लेकिन जो आपका लाइसेंस एक्टिवेट रहा रहेगा वो tally dot E R P nine में ही रहेगा। आपने Tally Prime को एज अ न्यू इंस्टॉल किया था तो आपने उसको एज अ एजुकेशन मोड ही यूज़ करा होगा, अगर आपने वैसे किया होगा, अगर मैंने जैसा आपको वीडियो में बताया था। आज की जो ये वीडियो है इसमें मैं आपको बता रही हूँ कि आपने Tally Prime को अपडेट करना है अपने सिस्टम पे। Tally dot E R P nine आपके पास है एंड आपने Tally dot Prime अब अपडेट करना है, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले तो आपको यहाँ पे tally solutions dot com open करना है एंड यहाँ पे आपको डाउनलोड पे आना है। डाउनलोड पे आने के बाद यहाँ से आप सेटअप डाउनलोड करेंगे एंड नीचे एक नोट लिखा हुआ है, इसको बहुत अच्छे से ध्यान से देखिएगा। आपका ऑपरेटिंग सिस्टम 64 बिट होना चाहिए एंड आप जो विंडो यूज़ कर रहे हैं वो विंडो 7 ऑनवर्ड्स होनी चाहिए, तभी आपका जो Tally Prime है वो सपोर्ट करेगा, वर्क करेगा। ओके, उसके बाद अगर आप देखना चाहते हैं कि टैली सॉल्यूशन कंपनी ने Tally Prime में क्या-क्या न्यू अपडेट्स लेके आए हैं, क्या-क्या न्यू चेंजेस किए हैं, तो उसके लिए आप यहाँ पे Tally Prime पे क्लिक करेंगे तो इसके एक रिलीज नोट्स ओपन हो जाएंगे। Tally Prime का रिलीज 1 आया है एंड ये सारी चीज़ें हैं जो Tally Prime में अपडेट हुई हैं। Go to, switch to, new की आई है, कंसिस्टेंट एंड ईजी इंट्रैक्शन है, लिस्ट एक्सपीरियंस है, सिलेक्शन ऑफ टेबल है, तो बहुत सारी चीज़ें हैं। आप इसको इन डेप्थ रीड आउट कर सकते हैं और इससे आपको और भी ज़्यादा इन डेप्थ नॉलेज हो जाएगी कि Tally Prime में क्या-क्या चीज़ें न्यू आई हैं। ओके, तो अभी के लिए आपने अगर सेटअप को डाउनलोड कर लिया होगा तो उसके बाद आपने यहाँ पे कहीं ना कहीं वो सेटअप रखा होगा। जैसे कि मैंने तो अपने डेस्कटॉप पे ही ये सेटअप रख दिया है, ये मेरा Tally Prime का सेटअप है एंड यहाँ पे मेरे पास tally dot E R P nine भी है, जैसा कि आप लोगों के सिस्टम पे भी होगा। जैसे मेरे पास यहाँ पे tally dot E R P nine है एंड ये अपडेटेड है 6.6.3, मेरा लाइसेंस वर्जन है। अब मैं इसी को ही अपडेट करना चाहती हूँ, tally dot E R P nine को ही मैं अपडेट करना चाहती हूँ Tally Prime में। तो उसके लिए अब मैं यहाँ पे पहले तो Tally को बंद करूंगी क्योंकि मुझे इसको ओपन करके नहीं रखना है, अदरवाइज ये अपडेट नहीं होगा, एरर आ जाएगा। तो अब मैंने इसको क्विट कर दिया है एंड मैं यहाँ पे सेटअप पे डबल क्लिक करूंगी। सेटअप पे डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपने टैली सॉल्यूशन प्राइवेट लिमिटेड यहाँ पे आपको पूरा डिटेल देगा, आप इसको येस करेंगे।
येस करने के बाद आपके सामने एक विंडो अपीयर होएगी जिसके थ्रू आप लाइसेंस को करेंगे, एक्टिव भी करेंगे एंड ये लाइसेंस आपका ऑटोमेटिकली एक्टिव हो जाएगा। एक्चुअली यहाँ पे आपको update tally dot E R P nine six point six point three to tally prime one point zero दिखाई दे रहा है। आपने यहाँ पे और कुछ नहीं करना, सीधा आपने ऑल्ट आई से अपडेट कर देना है। ऑल्ट आई से भी नहीं, इसमें तो सिंपल आप आई ही प्रेस करेंगे अपडेट के लिए, या फिर आप इस पर क्लिक कर सकते हैं अपडेट के लिए। आपने इस पे ऐसे क्लिक किया तो आप देखेंगे ये आपका अपडेट हो रहा है, बहुत ही जल्दी ये आपका अपडेट हो जाएगा। ये देखिए अपडेट हो रहा है एंड Tally Prime का एक न्यू आइकन आपके पास यहाँ पे आ जाएगा डेस्कटॉप पे। ये देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो tally dot E R P nine का आइकन था वो यहाँ से हट चुका है एंड Tally Prime का यहाँ पे आइकन आ चुका है। एंड मैं यहाँ पे करूँगी स्टार्ट Tally Prime, तो आप जब इस पे क्लिक करेंगे स्टार्ट Tally Prime पे तो यहाँ आपके पास सामने पूरा Tally Prime का जो सॉफ्टवेयर है वो ओपन हो जाएगा। एंड ऐसे करके आपका tally dot E R P nine update हो चुका है Tally Prime में। आपको कोई लाइसेंस को सरेंडर करने की जरूरत नहीं है, दोबारा से Tally Prime में रीएक्टिवेट करने की जरूरत नहीं है। आप सिंपल अगर अपडेट पे क्लिक करेंगे तो आपका tally dot E R P nine update हो जाएगा। ओके, ये देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा ये Tally Prime update हो चुका है एंड यहाँ पे सिल्वर लिखा हुआ आ रहा है, सिल्वर लिखा हुआ आ रहा है, इसका मतलब मेरा ये एक्टिवेट हो चुका है। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करती हूँ तो देखो मेरी पूरी डिटेल शो कर रही है, application status, serial number, licence addition and इसका जो सर्विस है वो कब एक्सपायर होंगी, ये आपको सारा कुछ यहाँ पे शो कर रहा है। ओके, तो ये आपको डिटेल्स यहाँ पे दिखाई देंगी। एंड अब आप देखेंगे जितनी भी कंपनीज आपकी tally dot E R P nine में बनी हुई थी वो सारी कंपनीज आपकी Tally Prime में भी आ चुकी हैं। आप ऑल्ट के प्रेस करेंगे एंड यहाँ से आप ऑल्ट एफ थ्री प्रेस करते हैं सेलेक्ट कंपनी करने के लिए, तो आप देखेंगे यहाँ पे आपको सारी कंपनीज शो कर रही हैं। ओके, एंड यहाँ पे उन कंपनीज के लिए माइग्रेशन रिक्वायर्ड है, तो आपको अपनी कंपनी को माइग्रेट तो करना पड़ेगा क्योंकि आपने ये जो कंपनीज में काम किया हुआ है वो आपने tally dot E R P nine में किया हुआ है। ओके, एंड अब आपको यहाँ पे Tally Prime में उसको यूज करना है, तो आपको अपनी कंपनी का एक प्रॉपर बैकअप भी लेके रखना पड़ेगा एंड इसको माइग्रेट भी करना पड़ेगा, तभी आप उसको Tally Prime में यूज कर पाएंगे। ओके, तो अभी के लिए आप सिंपल अपने सिस्टम पे, अपने कंप्यूटर पे Tally Prime update कर लीजिए एंड then मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी कि आपने अपने डेटा को माइग्रेट कैसे करना है। Okay, thank you, thank you so much for watching this video.